अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आई होप कि लास्ट प्रैक्टिकल आप लोगों ने बहुत अच्छे से लिख लिया होगा। लास्ट टाइम हम लोगों ने लिखा था एक्सपेरिमेंट नंबर सिक्स जो कि था effect of acetylcholine on the on the rabbit eye, right. आज हम लोग पढ़ेंगे study of effect of atropine on rabbits eye, ठीक है। हम लोग एट्रोपिन का इफेक्ट देखेंगे कि रैबिट आई पर क्या इफेक्ट होता है। और जैसे कि हम लोगों को मालूम है कि एट्रोपिन जो है वो कोलिनर्जिक एंटागोनिस्टिक ड्रग है और हम लोग कोलिनर्जिक एंटागोनिस्ट ड्रग्स को बहुत अच्छे से pharmacology के लेक्चर में पढ़ चुके हैं। इसको स्टार्ट करने से पहले अगेन मैं फिर से बता दूं, आप लोग क्या करते हो, अपने पूरे के पूरे पेपर के इस साइड पे आप लोग मार्जिन लगाओगे, पेंसिल के साथ लगाते हो, पेंसिल के साथ लगाओ, मार्कर से लगाना चाहते हो मार्कर से लगाओ। ऊपर एक्सपेरिमेंट नंबर सेवन लिखोगे और उसके नीचे उसकी heading, study of effect of atropine on rabbit eye. Then आप लोग थ्री लिखते हो, उसकी थ्री में क्या करोगे, atropine is a tertiary amine, belladonna alkaloid, atropine is cholinergic antagonistic drug, right. It is also called parasympatholytic drug, it is an anti muscarinic agent. यहाँ तक हो गया। फिर उसका ऑनसेट ऑफ एक्शन लिखोगे कि onset of action of atropine is ten to thirty minutes, दस से तीस मिनट तक इसका ऑनसेट ऑफ एक्शन होता है, यानी कि दस से तीस मिनट तक इसका असर जो है वो जाहिर होने में लगेगा। फिर ड्यूरेशन ऑफ एक्शन, कितने टाइम तक उसका असर रहता है, its duration of action is about four hours. इसका असर जो है वो मीन इसका दौरानिया जो है असर का वो चार घंटे होता है। Except when place topically on eye, except ये कि जब हम लोग उसको आईज में प्लेस करते हैं, रखते हैं, यानी कि ड्रॉप ड्रॉप्स की सूरत में हम लोग उसको इस्तेमाल करते हैं। Where the action may last for day, जहाँ पर असर जो है वो पूरा दिन भी रह सकता है, यानी कि थोड़ा थोड़ा असर जो है वो दिन में बाकी दिन भी रह सकता है। फिर mechanism of action, mechanism of action start करने से पहले इस फर्स्ट पेपर के बिल्कुल ऑपोजिट साइड पे आप लोग क्या करोगे, इस तरह से प्लेन पेपर पर आप लोग साइड्स पे लाइन मार्जिन्स लगाते हो, ऊपर एक्सपेरिमेंट नंबर लिखोगे, नीचे उसकी हेडिंग लिख दोगे, राइट राइट। अब आप क्या करोगे, mechanism of action, mechanism of action में आप लोग कहते हो कि atropine blocks muscarinic receptors causing inhibition of muscarinic action, right. यानी कि मस्करेनिक रिसेप्टर के साथ बाइंड कर जाता है और इनहिबिट कर देता है किसको, मस्करेनिक एक्शन को। फिर एक्शन ऑन आई पे, यानी कि हमारा आईज के ऊपर, आंखों के ऊपर इसका क्या असर होता है, atropine is cholinergic antagonistic drug so cause following effect on eye. ये एंटागोनिस्टिक है, कोलिनर्जिक एंटागोनिस्टिक है, तो ये दर्ज ज़ैल असरात जाहिर करती है। कौन से असरात जाहिर करती है, ये मिड्रियासिस पैदा करती है, dilation of pupil of eye, ये प्यूपिल की यानी कि डायलेशन कॉज करती है due to the iris ciliary muscles relax. क्यों, कैसे कि हमारे जो आई, जो आयरिस सिलियरी मसल जो है वो रिलैक्स हो जाते हैं एंड रेडियल मसल जो होते हैं वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं।
इंट्राओकुलर प्रेशर पर क्या इफेक्ट होता है? It can raise intraocular pressure, ये इंट्राओकुलर प्रेशर को भी बढ़ा देती है। देन सब्जेक्ट क्या है हमारा यहाँ पे? हेल्दी रैबिट। यहाँ पर हम लोग हेल्दी रैबिट इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आप लोग क्या करोगे, बिल्कुल इसकी ऑपोजिट साइड पर बनाना चाहो तो आप लोग एक क्यूट सा रैबिट बना सकते हो, ठीक है। साइड पे आप लोग मार्जिन्स लगाकर यहाँ पर आप क्यूट सा एक रैबिट बना दो और नीचे आप मेंशन कर दो that subject is healthy rabbit, right. फिर ड्रग, हम लोग ड्रग यहाँ पे इस्तेमाल कर रहे हैं Atropine 2%, और फिर इसके नीचे अपरेटस। अपरेटस अगेन वही चीज़ है कि वुडन बॉक्स हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। वुडन बॉक्स हम लोग इस वजह से इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि हम लोग अपने खरगोश को उसके अंदर काबू कर सकें। और इसके बाद कॉटन स्वैब इस्तेमाल करते हैं ताकि हम लोग, अ, कॉर्नियल रिफ्लेक्स हम लोग मालूम कर सकें। टॉर्च का इस्तेमाल करते हैं ताकि हम लोग, अ, लाइट रिफ्लेक्स को मालूम कर सकें। स्टॉप वॉच का इस्तेमाल करते हैं ताकि हम लोग ये देख सकें कि ड्यूरेशन ऑफ एक्शन, जो उसका दौरानिया है उसके असर का, वो कितना था। सीजर्स का इस्तेमाल करते हैं ताकि हम लोग उसकी आई लैशेस को बहुत ध्यान के साथ कट कर सकें। स्केल का इस्तेमाल करते हैं ताकि हम लोग प्यूपिल की डायलेशन को मेजर कर सकें कि उस वो कितना ज़्यादा फैल गया था, ठीक है। पहले नॉर्मल था, अप्लाई करने के बाद Atropine को वो कितना ज़्यादा फैल गया उसको मालूम करने के लिए स्केल इस्तेमाल करते हैं। Let's start our procedure. Take a healthy rabbit and place it in a wooden box in such a way that pl-, face and head remain outside the box. आपने हेल्दी रैबिट ले लिया, सेहतमंद आपने खरगोश लिया और उसको रख दिया अपने लकड़ी के बॉक्स के अंदर, बक्से में, इस तरह से, कुछ इस तरह से कि उसका जो फेस था और जो उसका हेड, यानी कि उसका मुंह और जो सर था वो बाहर था, आउटसाइड द बॉक्स। यहाँ आप ऐसे भी कर सकते हो, हेड एंड नेक, जो उसकी गर्दन थी वो आपके बॉक्स से बाहर थी। Select one eye of the rabbit, एक आंख आपने सेलेक्ट कर ली। वेट द कॉटन, और आपने कॉटन से उसको वेट किया, wet with cotton and wet lashes with cotton swab, और आपने क्या किया, कॉटन स्वैब से उसकी पलकों को आपने गीला कर लिया। And cut the lashes carefully with scissor, और अब आपने उसकी लैशेस को, पलकों को बहुत ध्यान के साथ कैंची से कट कर दिया। Note normal size of the pupil with the help of scale. Scale की मदद से प्यूपिल की जो नॉर्मल साइज है, उसकी जो लेंथ है वो मालूम कर लोगे। Note the light reflexes with torch and corneal reflexes with cotton swab. Light reflexes को टॉर्च की मदद से और कॉटन स्वैब की मदद से कॉर्नियल रिफ्लेक्स को मालूम करते हो। Now instil 1 to 2 drops of 2% atropine. अब आप लोग 1 से 2 कतरे डाल दोगे, इंस्टिल करोगे Atropine के, जो कि 2% सॉल्यूशन लिया हुआ है आपने, and observe all the parameters, right. After measuring all the parameters, अब क्या करोगे, इस जहाँ पे आपने ये प्रोसीजर लिखा है बिल्कुल इसकी ऑपोजिट साइड पे वाइट पेपर के ऊपर इस तरह से आप लोगों ने क्या करना है, दोनों साइड पे आपने पेंसिल के साथ मार्जिन्स लगानी है, यहाँ पे एक बॉक्स बनाना है, इनके टेबल बनाना है, ऊपर मेंशन कर दिया that it is the observation. यहाँ पे एक रो बना दिया आपने, टाइम के कॉलम बना दिया आपने, टाइम का एक कॉलम बनाया आपने इफेक्ट ऑन आई का, और एक कॉलम बना दिया आपने लाइट एंड कॉर्नियल रिफ्लेक्स का, राइट। ये चीज़ हो गई। टाइम में आपने फाइव मिनट पहले पहले लिखा कि फाइव मिनट पर कोई इफेक्ट नहीं था, साइज पे कोई असर नहीं हुआ, लाइट और कॉर्नियल रिफ्लेक्स भी कोई नहीं था। दस मिनट के बाद आपने देखा कि हल्का सा इफेक्ट जाहिर होने लगा। इफेक्ट कैसे पता चल रहा है आपको कि आपका जो प्यूपल था वो डायलेट होना स्टार्ट हो गया, राइट, उसका साइज बड़ा होने लग गया। और इसी तरह से लाइट मारने पर तो आंख जो थी वो रद्द अमल जाहिर कर दी और कॉर्नियल रिफ्लेक्स भी, जो उसका इफेक्ट क्या था वो चीज़ आप हल्का था तो आपने प्लस प्लस का साइन लिखा। फिर तीस मिनट के बाद आपने देखा कि प्यूपल ज़्यादा डायलेट डायलेट हो गया है और उसका लाइट और कॉर्नियल रिफ्लेक्स भी ज़्यादा हो गया है। और फिर एक घंटे के बाद आपने देखा कि स्लाइट स्लाइट इफेक्ट है, यानी कि थोड़ा कम होने लगा, और ऐसे ही लाइट रिफ्लेक्स और कॉर्नियल रिफ्लेक्स भी कम होने लगा। और फिर एक और आधे घंटे के बाद भी और दो घंटे के बाद भी आपने देखा कि आहिस्ता आहिस्ता उसका इफेक्ट जो था वो थोड़ा थोड़ा होने लग गया, राइट। इसके बाद आप लोग प्रोसीजर को एंड करोगे कैसे कि note all the reading in observation table. आप लोग तमाम तर जितनी भी आपने रीडिंग्स ली थी वो ऑब्जर्वेशन टेबल पर आप लोगों ने मेंशन कर दी। अब प्रिकॉशंस की तरफ आ जाते हैं, इनके एहतियात हम लोगों को कहाँ किस किस चीज़ की करनी है। हमने first of all healthy rabbit लेना है, ठीक है, हेल्दी रैबिट इस्तेमाल करना है एंड हैंडल जेंटली, और उसको बहुत आहिस्तगी के साथ आहिस्ता से हम लोगों ने उसको हैंडल करना है। Cotton swab should touch slightly with cotton with rabbit eye. हमने खरगोश की आंख में जो रुई की बत्ती है उसको बहुत आहिस्ता से हमने टच करना है, हमने इतनी ज़ोर ज़ोर से उसकी आंख के अंदर नहीं मारना कि उसकी आंख डैमेज हो जाए, राइट। फिर यूजेस हम लोग यहाँ पे यूजेस हम लोग एट्रोपिन के अगेन हमारे पास बहुत सारे यूजेस आते हैं because we know that that atropine is a cholinergic antagonistic drug, right. लेकिन हम लोगों ने यहाँ पे प्रेफर आप लोग करो कि जो उसकी आंख के ऊपर इफेक्ट है वो लिखोगे, ठीक है, उसके अलावा लिखना चाहते हो तो आप लोग लिख सकते हो। Atropine is used topically for examination of retina and optical disc. Retina और ऑप्टिकल डिस्क को एग्जामिन करने के लिए, जांच पड़ताल करने के लिए आप लोग एट्रोपिन का इस्तेमाल करते हो ताकि आपका प्यूपल जो है रेटिना जो जैसे वो फैल जाए और बहुत क्लियर क्लियर आप लोग उस वो चीज़ आपको नजर आए और आप लोग उसको ऑब्जर्व कर सको। Atropine is used as antispasmodic agent. ये एंटीस्पाज्मोडिक एजेंट के तौर पे इस्तेमाल होती है। It is an effective prophylactic agent of motion sickness for short journey, यानी कि जो सफ़र के दौरान जिन लोगों को उल्टी होती है या कै आती है, तबीयत ख़राब हो जाती है, वो लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं प्रोफाइलैक्सिस के तौर मीन हिफ्ज़ मातकदम के तौर पर।
Then atropine is used as antidote for acetylcholinesterase inhibitors और इंसेक्टिसाइड्स एंड मशरूम पॉइजनिंग। जब कभी मशरूम से पॉइजनिंग, मशरूम पॉइजनिंग हो जाए, इंसेक्टिसाइड पॉइजनिंग हो या फिर एसिटाइलकोलिनेस्टरेज इनहिबिटर्स की पॉइजनिंग हो जाए, तो हम लोग इसको एंटीडोट के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। लास्ट में हमारा रिजल्ट क्या आया, हमने देखा कि डायलेशन ऑफ प्यूपिल अकर, हमारे जो खरगोश की आंख थी उसके प्यूपिल की डायलेशन हो गई। As this is mydriatic drug, क्यों? क्योंकि ये क्या है, मिड्रियाटिक ड्रग है। Light and corneal reflexes are present after applying it, light और कॉर्नियल रिफ्लेक्सेस भी मौजूद थे उसको अप्लाई करने के बाद, राइट। बिल्कुल इसके ऑपोजिट साइड पे आप लोग क्या करोगे, आप लोग इसका रिजल्ट यही सेम रिजल्ट आप लोग पेंसिल के साथ पेंसिल वर्क में लिखते हो, ठीक है। साइड पे आपने मार्जिन्स लगा ली, रिजल्ट की हेडिंग दी और उसके नीचे आप लोगों ने ये चीज़ मेंशन कर दी, राइट। आज का practical experiment number 7, effect of atropine on the healthy rabbit eye, right, ये आज हमारा कंप्लीट हो गया। I hope कि आप लोगों ने ठीक ठीक लिख लिया होगा। फिर भी अगर आपको नहीं समझ में आया तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं। अब तक के लिए इतना ही। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।